हेलो नमस्कार and welcome back to my channel. अभी क्या है, रात के कुछ साढ़े दस बज रहे हैं और मैं बैठा हूँ रिव्यू करने के लिए। मैंने अपना डिनर कर लिया है और अभी ये रिव्यू करूँगा, क्योंकि मैं जिस लीकर का रिव्यू करने जा रहा हूँ वो अक्सर डिनर के बाद ही पिया जाता है। आज हमारे पास है ब्रांडी। ये 180 एम एल का बॉटल है, triple crown brandy. Mohan Makins का ब्रांड है, जिसका कि लीजेंडरी रम ब्रांड आप लोग सब लोग को पता होगा, द फेमस Old Monk. तो उसी कंपनी का ये ब्रांड है ट्रिपल क्राउन, और इसमें लिखते हैं प्योर ग्रेप ब्रांडी। हालांकि Old Monk इतना लीजेंडरी ब्रांड है कि इस बॉटल पे भी नीचे यहाँ पे Old Monk Old Monk ऐसा इम्बोस किया हुआ है, but this is brandy triple crown. एक मिनट में अगर डिफरेंस बताऊं आपको कि रम में और ब्रांडी में क्या डिफरेंस है, तो रम बनता है मोलेसिस से और ब्रांडी बनता है किसी भी फ्रूट से और ज़्यादातर ग्रेप से। तो ये जो ब्रांडी है ट्रिपल क्राउन, ये भी ग्रेप ब्रांडी है। ओपन करते हैं इसको और बनाते हैं पेग। अच्छा, आपने ब्रांडी के कई सारे फ़ायदे आपने सुने होंगे, जैसे कि आ, सर्दियों के लिए बहुत शानदार होता है, इसकी तासीर काफ़ी गर्म होती है। तो अगर आपको सर्दी खांसी या ठंड लग जाए या कभी आप भीग जाएं तो उस परिस्थिति में ब्रांडी सबसे पहले लोग सजेस्ट करते हैं कि आप थर्टी एम एल ब्रांडी ले लो। इवन बच्चों को भी आप ब्रांडी दे सकते हैं, ख़ास करके सर्दी के दिनों में अगर सर्दी खांसी हो गई है या बहुत ज़्यादा ठंड है तो भी आप छोटे बच्चे को एक चम्मच, कई लोगों को तो मैं जानता हूँ जो कि इन्फेंट बेबी को भी एक ड्रॉप ब्रांडी दे देते हैं और वो एक ड्रॉप ब्रांडी से बच्चा काफ़ी गर्म महसूस करता है। तो इसका मतलब ये ब्रांडी काफ़ी गर्म होता है। अच्छा, आपके बहुत दोस्त लोग आपको सजेस्ट करते होंगे कि ब्रांडी में गर्म पानी मिला के पी लो, ठीक है, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। ब्रांडी में ऑलरेडी ब्रांडी गर्म होता है आपके बॉडी के लिए, और अगर गर्म पानी के साथ आप पी रहे हैं तो आपकी बॉडी को तो गर्म डेफिनेटली करेगा, लेकिन वो फिर ब्रांडी के टेस्ट को ख़त्म कर देगा। एक और बात है, मैं हमेशा आप लोगों से कहता हूँ, जो भी विस्की अगर वो निट पीने के लायक है या कोई भी लिकर अगर निट पीने के लायक है, मतलब इसका टेस्ट उतना अच्छा है और आप उसको बर्दाश्त कर सकते हैं, तो उसको निट ही पीना चाहिए। और मेरा जो मानना है कि जब भी आप निट पिएंगे तो आप कंट्रोल में पिएंगे। अगर आप पानी मिला के पीते हैं तो आपको पता ही नहीं चलता है और ज़्यादातर लोग ओवर ड्रिंक कर लेते हैं।
तो ये एक फ़ायदा है निट पीने का। आप पता नहीं, बहुत लोगों को लगता है कि निट पीना इज़ वेरी हार्मफुल, वैसा कुछ नहीं है, क्योंकि कई बार मैंने बताया है अपने वीडियोस में कि किसी भी लिकर में उतना ही पानी ऐड किया जाता है जिससे कि वो बेस्ट टेस्ट करे निट पीने में और वो हार्मफुल भी ना हो। हाँ, लेकिन जो भी सस्ता लिकर है, स्पेशली जो इंडियन विस्कीज़ और सस्ता विस्की या सस्ता कोई भी लिकर, तो वो उसकी क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं होती है कि आप उसको निट एंजॉय कर पाएंगे या इवन निट पी पाएंगे। वो आपका पूरा नाक से लेकर के और सब जलाता हुआ जाता है। तो हाँ, निट पीने का एक जो तरीका है वो इम्पोर्टेंट है। निट पिएंगे जब भी आप तो आपका पाँच सात एम एल से ज़्यादा का एक सिप नहीं होना चाहिए, ये सबसे पहला क्राइटेरिया है। अदरवाइज़ क्योंकि आप एक्सेस पानी मिला करके या सोडा मिला के या और कुछ मिला करके आप जितना बड़ा घूंट लेते हैं वो तो तरीका नहीं हो सकता है निट पीने का। चलिए, हम लोग बात कर रहे थे ब्रांडी की। तो ब्रांडी के बारे में कहा जाता है कि ब्रांडी को गर्म पीना चाहिए। तो ब्रांडी को आप गर्म कैसे करेंगे? या तो गर्म पानी मिक्स करके पिएंगे, तो मैंने कहा कि वो टेस्ट ख़राब कर देगा ब्रांडी का। अगर निट पीना है तो गर्म कैसे पिएं? तो इसके दो तीन तरीके हैं। सबसे पहला क्या है कि ये जो ग्लास आप देख रहे हैं ये स्पेशली ब्रांडी के लिए ये ग्लास यूज़ होता है। इसका ग्लास का और ख़ासियत क्या है, इसमें आप देखेंगे इसका जो मेन नीचे का जो एरिया है वो काफ़ी वाइड है और ऊपर जाके ये नैरो हो जाता है। तो इसमें क्या है कि आप ब्रांडी जब ऐसे स्विल करेंगे तो काफ़ी इसको स्पेस मिलता है और ब्रांडी का जो अरोमा है वो खुल के बाहर निकलता है। लेकिन ऊपर इसका जो माउथ है वो थोड़ा नैरो होने के चलते वो इवोपरेट बहुत धीरे धीरे से होगा और जब आप इसको स्निफ करेंगे तो ये आपको प्रॉपर स्मेल दे के जाएगा ब्रांडी का। तो चलिए अभी इसको एक बार स्मेल भी करके देखते हैं। अब देखिए, ये हालांकि सस्ता ब्रांडी है, किसी भी विस्की से भी नॉर्मली कम ही इसका प्राइस है, लेकिन एक लेकिन काफ़ी बढ़िया, बहुत ज़बरदस्त वनीला का खुशबू, जो कि Old Monk रम में भी आपको काफ़ी अच्छा पंच होता है वनीला फ्रेगरेंस का। तो पूरा वनीला वनीला इसका फ्रेगरेंस है जो कि बहुत अच्छा लग रहा है और साथ में डेफिनेटली यंग अल्कोहल के जैसा तो एक स्मेल रहता ही है।
उसके अलावा एक वुडी स्मेल भी है, क्योंकि ब्रांडी को भी जस्ट लाइक विस्की थोड़ा एज कराया जाता है, तो वो चीज़ है। अभी <clears throat> इसकी अगर कंसिस्टेंसी की बात करेंगे तो डेफिनेटली ये आ, इसकी विस्कोसिटी जो है वो रम से ज़्यादा होती है। आप देख रहे होंगे, I don't know glass में नज़र आ रहा है कि नहीं, बट ये लेग्स बनता हुआ नीचे जा रहा है, जो कि नॉर्मली रम में नहीं होता है। तो इट मीन्स कि इसकी कंसिस्टेंसी जो है ये रम से ज़्यादा है। मैं बात कर रहा था कि अगर ब्रांडी को गर्म पीना है तो कैसे पी सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने इस ग्लास के बारे में बताया। तो ब्रांडी को नॉर्मली इस तरह से होल्ड करते हैं। इस तरह से होल्ड करने से क्या होता है, आपकी हाथ की जो गर्मी है उससे ये ग्लास और फिर अल्टीमेटली ये ब्रांडी जो है वो गर्म हो जाता है। और ऐसे आप होल्ड करके रखें। और ब्रांडी नेट पीने की चीज़ है और काफ़ी टाइम दे करके, और नॉर्मली ब्रांडी को बहुत ज़्यादा नशा के लिए नहीं बल्कि इसके जो फ़ायदे हैं उसके लिए लोग ब्रांडी पीते हैं, अच्छी नींद के लिए ब्रांडी पीते हैं। तो आप इस तरह से जब भी ब्रांडी को होल्ड करके रखेंगे तो ग्लास के साथ साथ आपकी ब्रांडी जो है वो थोड़ी गर्म हो जाएगी और वो पीने के लायक हो जाएगी। तो ये पहला तरीका हो गया। दूसरा तरीका, बहुत लोग कैंडल से, मोमबत्ती से भी इस तरह से मोमबत्ती यहाँ जला करके थोड़े दूर में रख करके और इस तरह से रोटेट करके उसको थोड़ा गर्म कर लेते हैं, तो वो भी एक अच्छा तरीका है। आप चाहे, हाँ, उसमें एक चीज़ ध्यान आपको रखना पड़ेगा कि आग से बहुत ज़्यादा नज़दीक ना ले जाएं, क्योंकि कैंडल में भी कभी-कभी कुछ काला धुआं निकलता है, एक वो है, और कभी अगर तेज़ी से ज़्यादा गर्म हो जाए तो आपके ग्लास के टूटने का ख़तरा रहता है, तो उसको ज़रा ध्यान रखेंगे। और एक तीसरा बहुत इजी, बहुत आसान तरीका है, उसको आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। उसमें क्या कर सकते हैं आप कि आपके पास अगर हॉट वाटर है, गर्म पानी, तो आप गर्म पानी ये ब्रांडी ग्लास में डाल करके ज़रा सा एक मिनट टाइम दे दें, थोड़ा सा श्रिल कर लें और उसके बाद वो ग्लास का पानी जो है उसको आप ड्रेन कर दें। तो अब क्या होगा, काफ़ी समय तक आपका ग्लास जो है वो थोड़ा गर्म हो जाएगा और गर्म रहेगा। फिर आप उसमें ब्रांडी लेंगे तो ग्लास की गर्मी से आपकी ब्रांडी गर्म हो जाएगी और आप गर्म ब्रांडी इंजॉय कर सकते हैं। तो मैंने बताया कि पीने के लिए तो लोग गर्म पानी मिक्स करके भी पीते हैं, लेकिन फिर आप ब्रांडी को इंजॉय नहीं कर पाएंगे। चलिए, मेरी ब्रांडी मेरे हाथ में थोड़ी गर्म हो गई है, तो अब इसका टेस्ट करते हैं, आपको बताते हैं कैसा टेस्ट है।
देखिए 42.8% अल्कोहल होता है इसमें और ये डेफिनेटली बहुत ही सस्ता ब्रांडी है, बहुत ज़्यादा एज नहीं कराया गया है इसको, तो ये बहुत ज़्यादा हार्श है। एकदम यंग अल्कोहल वाला भभका वो इसमें मिलता है। नीचे जाता है तो बहुत स्ट्रॉन्ग, एक बहुत तेज़ गर्म महसूस होता है और बहुत स्ट्रॉन्ग है, वो बिल्कुल महसूस होता है। लेकिन जो मैंने आपको बताया कि इसमें एक वनीला का बहुत अच्छा खुशबू मिलता है, थोड़ा सा वुड का एक फ्रेगरेंस मिलता है, वो है, बट डेफिनेटली ये बहुत स्ट्रॉन्ग है। आप फिर कहेंगे कि इतना स्ट्रॉन्ग है और मैं इसको निट पीने के लिए, डेफिनेटली ब्रांडी जो है वो हमारे जैसे आपके जैसे अडल्ट के लिए 30 एम एल या 60 एम एल रिकमेंडेड होता है। स्पेशली खाना खाने के बाद सोने के पहले आप 30 एम एल का एक या दो पेग आराम से धीरे धीरे अपने हाथ की गर्मी से गर्म कीजिए और छोटा छोटा सिप लीजिए। हार्श तो लगेगा लेकिन फिर आपको आदत हो जाएगी और आप छोटा छोटा 30 एम एल का एक पेग या दो पेग लेकर के आराम से चैन की नींद मज़े में सोएंगे। काफ़ी स्वीट होता है, आई थिंक रम के जैसा ही ऑलमोस्ट स्वीट है, लेकिन यंग अल्कोहल का पंच है, भभका है और बहुत स्ट्रॉन्ग है। उसके साथ साथ वनीला का थोड़ा चॉकलेटी भी मेरे को लग रहा है। काफ़ी क्लोज इसका टेस्ट है Old Monk रम से। तो ये था आज का वीडियो ब्रांडी के ऊपर। मैंने आपको बताया ब्रांडी के फ़ायदे और ब्रांडी कैसे पीते हैं। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, दोस्तों के साथ। और मिलते हैं फिर ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव अमेजिंग वीडियोस में नेक्स्ट टाइम। तब तक take very good care of yourself. Bye bye.